आज के कार्यक्रम में उपस्थित सभी समाजवादी साथी और बड़ी संख्या में पत्रकार साथियों, मैं सबसे पहले जितने भी साथी अन्य दल छोड़ करके आए हैं, जिसमें बहुजन समाज पार्टी से, भारतीय जनता पार्टी से, मैं उन सभी का बहुत बहुत स्वागत और धन्यवाद देता हूं। मुझे खुशी हुई कि आदरणीय बलिहारी बाबूजी ने बहुत संक्षेप में सब बातों को रख दिया। आदरणीय बलिहारी बाबूजी से चुनाव के समय मुलाकात हुई और चुनाव से पहले केवल नाम सुना करते थे। हमारे जितने भी आजमगढ़ के नेता हैं या पूर्वांचल या आसपास के जितने भी नेता कभी मिले मुझसे, उन्होंने यही कहा कि अगर बलिहारी बाबूजी साथ आ जाएंगे और हम लोग जोड़ ले जाएंगे तो आजमगढ़ और आसपास पूरे प्रदेश में नए तरह का संदेश जाने का काम होगा। जहां आपने शुरुआती दौर में बहुजन समाज पार्टी से उनके बड़े बड़े नेताओं के साथ रह कर के काम किया, आज जिनको बहुत सारे बहुजन लोग याद कर रहे हैं, माननीय काशीराम जी, उनके साथ रह कर के आपने लगातार दलित, पिछड़े और जिनके साथ अन्याय हुआ उनको आगे बढ़ाने का काम किया। मुझे खुशी है इस बात की कि बलिहारी बाबू जी के साथ साथ बड़ी संख्या में लोग जुड़े हैं। साथ ही में तिलक अहिरवार जी जो एमएलसी रहे, मैं उनका स्वागत करता हूं। फेरन लाल अहिरवाल जी का स्वागत करता हूं। अनिल अहिरवार हैं, उनका मैं स्वागत करता हूं। और भारतीय जनता पार्टी से छोड़ करके samajwadi party में आने वाले इंद्रपाल पाल जी का भी बहुत बहुत स्वागत करता हूं, बधाई देता हूं। कल ही हमारी राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक खत्म हुई है और समाजवादियों ने कहा कि हम सब मिलकर के 22 में 351 सीटें जीतेंगे।
कई लोग सवाल पूछते हैं कि 351 क्यों? 351 इसलिए कि फ्लाइट में मैं जा रहा था दिल्ली, और फ्लाइट में एक हमें मिले, मेरे सीट के बगल में आकर के बैठ गए। उन्होंने पहले तो मुझे देखा और जैसे ही उन्होंने मुझे देखा तो मैंने उन्हें प्रणाम कर लिया। उसके बाद उन्होंने कहा कि बेटा ऐसा करो, हाथ आगे करो। तो मैं थोड़ा संकोच में था कि हाथ आगे क्यों करूं, लेकिन जब उन्होंने उनके सामने मैंने अपना हाथ दाहिना आगे कर दिया तो पहले तो उन्होंने देखा कि हाथ में न अंगूठी पहने हूं, न कोई कड़ा है, न कुछ है। लेकिन बड़ा ध्यान से देखने के बाद उन्होंने कहा कि इस बार आपकी सरकार बनने जा रही है और मेहनत करना बेटा, 350 सीटें जीत करके आओगे। मैंने उसी समय तय कर लिया, मैंने कहा मैं आपकी बात नहीं मानता 350 की, मैं केवल एक जोड़ना चाहता हूं, 351 सीटें जीत करके आएंगे, क्योंकि हमारा लक्ष्य बड़ा है। हमने वो संख्या बताई है जो संख्या कल्पना नहीं कर सकता कोई। इससे पहले हमने भी नहीं सोचा था कि भारतीय जनता पार्टी 300 से ज्यादा सीटें जीत सकती है। अगर भारतीय जनता पार्टी झूठ फैला करके 300 से ज्यादा सीटें जीत सकती है, तो ईमानदारी से मेहनत करके, सच्चाई के साथ लोगों को जोड़ करके और अपने सब लोगों का आशीर्वाद लेकर के हम 351 सीटें भी जीत सकते हैं। इसलिए जो उनका नारा है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, उसमें एक ही चीज जोड़ दो, वो फर्जी है। हमारा आपका नारा असली होगा, इसीलिए मंच पर इतने लोग बैठे हैं। हम इन सबको जोड़ करके 351 सीटें जीतने के लिए लक्ष्य बना करके चल रहे हैं और जीता जाएगा, क्योंकि 22 में चलेगी बाइस्किल।
इसलिए मुझे खुशी है इस बात की कि बहुत पुराने लोग हैं, ये न्यू के लोग हैं, इनको सामाजिक तमाम चीज़ों की जानकारी है, इन्होंने अन्याय का सामना किया है, समय समय पर दुख दर्द को देखा है। जो हमारे भारतवर्ष की तमाम जो चीज़ें हैं, जो जाल बुने गए हैं, जाल बुने हुए हैं, उनसे निकल करके आए हैं। इसलिए जब ये साथ चलेंगे तो हम लोगों को भी कोई जाल फंसा नहीं पाएगा, हम लोग भी आगे बढ़ जाएंगे। क्योंकि जैसी सरकार चल रही है वो तो आप जानते हैं, या आप यकीन करना इस बात का। मुझे अभी किसी ने बताया कि देखिएगा 2 महीने बाद ये bjp की सरकार कहेगी कि देखो सबसे बड़ी उपलब्धि हमारी यह है कि कोरोना वायरस हमने फैलने नहीं दिया। ये उपलब्धि बताएंगे अपनी। इसलिए बहुत से लोगों ने कहा कि अब भीड़ इकट्ठा मत करिए, कार्यक्रम मत करिए। लेकिन मैं धन्यवाद पत्रकार साथियों को दे रहा हूं कि हमारे कार्यालय में आए, यहाँ कोई कोरोना वायरस नहीं होने वाला है। जहां तक उपलब्धियों का सवाल है, शिक्षा के क्षेत्र में, गुणवत्ता की शिक्षा के क्षेत्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार के सबसे पीछे नजर आ रही है। स्वास्थ्य सुविधाओं के क्षेत्र में भी पीछे है। मिड डे मील में इतना भ्रष्टाचार कभी नहीं हुआ होगा जितना भारतीय जनता पार्टी की सरकार में हुआ है। कब पानी से दूध बना दें, कब हल्दी मिला के दाल बना दें, और कब आपको नमक रोटी के सहारे छोड़ दें। ये प्रदेश जिसमें देश की सबसे बेहतरीन रिस्पांस सिस्टम पुलिस का बनाया था, वो महिलाओं के अत्याचार में, अन्याय में सबसे आगे चला गया। न्याय न मिलने वालों में सबसे आगे है प्रदेश। और अभी मैंने पढ़ा कुछ दिन पहले कि वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट की वजह से लाखों नौकरियां मिल गईं। कितना बड़ा झूठ बोल रही है सरकार। और वही काम जो आपके हमारे थे वो अपने बनाए जा रहे हैं। मुझे बताया गया कि दिवाली तक पूर्वांचल एक्सप्रेसवे चालू हो जाएगा। मैंने अपने आजमगढ़ के सभी लोगों से कहा कि बड़ा आराम हो जाएगा, लेकिन पता लगा है कि कौन सी दिवाली ये नहीं पता है।
बनेगा, लेकिन किस दिवाली तक बनेगा ये नहीं बताया। इसलिए ये काम भी आपके हैं। और जो समाजवाद से घबराता है, जो समाज से डरता है, वो ऐसा इंसान होगा जो मानवता को नहीं पसंद करता। और समाजवाद की नई परिभाषा दे रहे हैं। सुना है समाजवाद की नई परिभाषा दी जा रही है, क्योंकि वो संविधान से नाराज हैं, संविधान को नहीं पसंद करते। और याद रखना, जितने लोग बैठे हैं, हमें और आपको अधिकार और सम्मान कोई दे रहा है तो वो संविधान दे रहा है। और जो अधिकार सम्मान जहां से मिलते हैं उसके ऊपर हमला कर रहे हैं लोग। ये भारतीय जनता पार्टी के वो लोग हैं जो संविधान को नहीं मानते, संविधान की परवाह नहीं करते। उनका लक्ष्य कुछ और है, उनकी स्ट्रेटजी कुछ और है। इसलिए हमें उम्मीद है कि जिस तरीके से SAMAJwadi PARTY ने और सभी हमारे साथियों ने जोड़ने का काम किया है, और आज जो आप बड़ी संख्या में आए हैं, इसी तरीके से लगातार SAMAJwadi PARTY के लोग जोड़ेंगे, लोगों के बीच जाएंगे। और हम एक भरोसा दिलाते हैं कि SAMAJwadi PARTY की जब भी सरकार बनी है, uttar pradesh को और समाज को विकास और खुशहाली के रास्ते पर लेकर के गए हैं। जब कभी आपके सहयोग से आगे बढ़ेंगे, सरकार बनेगी, तो नए तरीके से विकास और नई तरीके से कैसे खुशहाली के रास्ते पर लेकर के जाएं, उस दिशा में काम करेंगे। ये वही लोग हैं जो जातियों में लड़ाई कराते हैं, कभी धर्म के सहारे धर्म के पीछे छिप जाते हैं। हम उन्हीं लोगों से कहना चाहते हैं कि देश में इतनी बड़ी जनगणना हो रही है, पहले 10,000 करोड़ रुपए खर्च हुए, अब भी उतने ही खर्च होंगे। क्या वजह है कि आपको, क्या कारण है जो आप नहीं जाति के आंकड़े दे पा रहे हैं? हम समाजवादियों का और सभी लोगों का मानना है कि जाति जनगणना भी होनी चाहिए, और जब जाति जनगणना होगी तो बहुत सारी समाज की समस्याओं का समाधान हो जाएगा। क्योंकि हमारा जो संविधान कहता है उसी संविधान से हम लोग निकाल करके ये कहना चाहते हैं कि जब कभी समाजवादियों को मौका मिलेगा, रास्ता निकालेंगे कि किसकी कितनी आबादी है, उसी हिसाब से उसको हक और सम्मान मिल जाए। और अगर दिल्ली की सरकार नहीं जनगणना करेगी तो समाजवादियों को मौका दीजिए, हम अपने प्रदेश की जाति जनगणना कराने का काम करेंगे। और टेक्नोलॉजी में तो हैं ही आगे हम लोग।
क्योंकि लैपटॉप बांटे हैं, इसलिए टेक्नोलॉजी में आगे हैं। हमारे लैपटॉप अभी भी चल रहे हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के बनाए हुए शौचालय कहीं नहीं चल रहे। अगर कहीं शौचालय चल रहे हो तो बताइए। ऐसा शौचालय बनाया है, ये तो अपनी बता रहे हो कि आपने जो देखे हैं। नहीं नहीं, जो आपने देखे वो आप बता रहे हो, लेकिन अगर कहीं गलती से थोड़े हिल विल गए तो दीवार आपके ऊपर गिर जाएगी। ऐसे शौचालय, तो कहीं दब ना जाओ। तो समाजवादी लोग लैपटॉप दे करके दुनिया में आगे ले जाना चाहते हैं, दुनिया कैसी है वो दिखाना चाहते हैं। वहीं भारतीय जनता पार्टी के लोग आपको शौचालय की तरफ खींच रहे हैं। इसलिए हमारी आपकी जिम्मेदारी है कि 22 में बाइसिकल चले और कुछ नहीं चले। इसी अपील के साथ मैं आदरणीय बलिहारी बाबूजी का और तिलक चंद अहिरवार जी का, फेरन लाल अहिरवाल जी का, अनिल अहिरवार, इंद्रपाल जी का, और बहुत लंबी सूची है, लंबी सूची है। ये जब पत्रकार साथी चले जाएंगे तब हम वो सूची भी पढ़ लेंगे और जो साथी बाहर रह गए उनको बुला लेंगे अंदर। मैं सभी का स्वागत करता हूं, बधाई देता हूं। आज बहुत बड़ा ऐतिहासिक काम हुआ है कि जहां पर आप लोग samajwadi party में शामिल हुए हैं। इससे न केवल samajwadi party का हम लोगों का मनोबल बढ़ा है, बल्कि पूरे प्रदेश के जो लोग परिवर्तन चाहते हैं उनका मनोबल बढ़ा है। हम आपका धन्यवाद और स्वागत करते हैं। बहुत बहुत बधाई आपकी।